वो मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट मांग के अभी तक हमको उल्लू बनाया सरकार ने।
अरे भाई उन्होंने बोल रहे हैं राम मंदिर बन गया लेकिन राम मंदिर बनने से कोई हमारा पेट थोड़ी भर रहा है।
नहीं, किसानों के बारे में modi जी कुछ भी नहीं कहते कि किस, modi जी खाली आश्वासन देते।
बँकेचं तीन लाख रुपये कर्ज आहे महाराष्ट्र बँकेचं.
हां, मग आता कसे देणार हे असं आहे तर?
त्याला काय आत्महत्या करण्याची वेळ आलेली आमच्यावर, आता दुसरं काय करणार आम्ही?
आज के समय में लोग एंटरटेनमेंट पे ध्यान दे रहे हैं कि bjp ने congress को क्या कहा, congress ने पलटवार में bjp को क्या कहा, लेकिन किसानों पे किसी का बिल्कुल भी ध्यान नहीं जा रहा। हिंदू मुस्लिम के नाम पर राजनीति तो की जा रही है, लेकिन आज के समय में किसान कितने मुश्किल में है, इसका जिम्मेदार कौन होगा? जैसे कि आप सभी देख रहे हैं, महाराष्ट्र का jaalna इलाका है। jaalna यहाँ की मौसम्बी के लिए मशहूर है। मौसम्बी का मौसम होते हुए भी पेड़ में लगे हुए मौसम्बी सूख रहे हैं। किसानों का कहना है कि 10 साल पहले जो माल के भाव थे अभी भी वही चल रहे हैं। खेतों में जो खाद और दवाइयाँ डाली जाती है उन सभी पे जीएसटी लगाई जा रही है, जिनके कारण वो और भी महंगी हो रही है। डीजल पेट्रोल महंगे हो रहे हैं, लेकिन हमारी फसल के दाम बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं। 10 अप्रैल की रिपोर्ट है सरकार द्वारा कि jaalna जिले में 336 टैंकर जाते हैं और 336 में से 326 टैंकर प्राइवेट हैं, मात्र 10 टैंकर सरकारी आते हैं। बरसात होने में अभी पूरा मई महीना बाकी है और आधा जून बाकी है, तो सोचिए किसानों को कितनी बड़ी मात्रा में मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है।
बोले तो हिंदू के नाम पे, इस पे नाम पे राजनीति करने वाले लोग आज खेत शेत बोले तो किसान कितने परेशानी में वो देख रहे नहीं है।
नहीं देख रहे हैं।
नहीं, दुगने हो गए तो देखो ना, जो कपास के भाव थे, जो 10 साल पहले भाव थे छः छः हजार साढ़े छः हजार, वो भाव आज है। सब महंगाई बढ़ गई ना, डीजल बढ़ गया, पेट्रोल बढ़ गया, <coughs> बोले तो कि खेत के कपास के भाव बढ़ गए, मंजूरी बढ़ गई, और जो माल अनाज रहे, जो भाव रहे वो वही के वही है ना। कपास देखो, सोयाबीन देखो, आज मौसम भी पानी की वजह से चले गए, जो किसान है वो पानी डाल नहीं सकता।
इसमें आप सभी की क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।